Here is the question, radiation corresponding to the transition n is equal to 4 to n is equal to 2 in hydrogen atoms falls on a certain metal. Work function आपको गिवन है 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फिर आगे बोला है the maximum kinetic energy of the photoelectron will be. Okay students, तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करना है, वर्क फंक्शन आपको गिवन है। तो स्टूडेंट्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन कहती है कि जो इंसिडेंट लाइट की एनर्जी होती है वो टू पार्ट में स्प्लिट होती है, एक तो work function plus maximum kinetic energy में। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आपको कैलकुलेट करना है, वर्क फंक्शन आपको गिवन है, लेकिन आपको इंसिडेंट लाइट की एनर्जी भी कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो फिर यहाँ पर ये बोला है कि यहाँ पर एक ट्रांजिशन हो रहा है हाइड्रोजन एटम में, जो कहां से कहां तक हो रहा है, n is equal to 4 से n is equal to 2 के बीच में ट्रांजिशन हो रहा है। ट्रांजिशन हो रहा है मतलब कि हायर लेवल से इलेक्ट्रॉन लोअर लेवल में आ रहा है वापस। जब ये हायर लेवल से लोअर लेवल में आएगा तो ऑब्वियसली बात है ये किसी न किसी रेडिएशन को इमिट करेगा, उस रेडिएशन की कुछ एनर्जी होगी, वो एनर्जी किसके इक्वल होगी, वो एनर्जी इस एनर्जी गैप के इक्वल होगी। तो यहां पर आपको एनर्जी गैप कैलकुलेट करना है E four minus E two. Okay, fourth shell की energy, energy minus second shell की एनर्जी आपको लेस करनी पड़ेगी। नाउ चेक कीजिए, देखिए फोर्थ शेल के लिए जो एनर्जी का फॉर्मूला होगा 13.6 minus 13.6 into Z square upon N square electron volt होता है। ये एन कौन सा है, ये फोर्थ शेल का है, तो इसे एन फोर लिख देता हूं मैं। माइनस वापिस इसके लिए एनर्जी का फॉर्मूला हो जाएगा, वापिस माइनस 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 क्या हो गया प्लस, ये आ जाएगा 13.6 into Z square upon N square electron volt. और ये जो शेल है वो सेकंड के लिए है, इसलिए ऐसे एन टू लिख रहा हूं मैं। नाउ अब ये जो Z है वो हो गया आपका एटॉमिक नंबर। हाइड्रोजन एटम के लिए बात की तो Z की वैल्यू तो कितनी हो गई, 1 हो गई है, तो इसे तो यहीं पर अपन 1 पुट कर देते हैं। नाउ अब ये जो शेल है कौन सा है, फोर शेल है, मतलब कि 4 का स्क्वायर हो जाएगा, तो इसे आप कर दो 4 का स्क्वायर और इसे कर दो आप 2 का स्क्वायर। अब चेक कीजिए आगे, ये कितना हो जाएगा, तो 13.6 कॉमन निकल गया यहां से, और अंदर क्या बच गया, ये माइनस का वन अपॉइंट फोर स्क्वायर और ये प्लस का वन अपॉइंट टू स्क्वायर है, तो इसे लिख देता हूं मैं one upon four minus one upon sixteen. Obviously बात ये लिख सकता हूं मैं। इसे आप कैलकुलेट कर लीजिए, ये आ जाएगा 13.6 इंटू एलसीएम ले लीजिए, यहां पर आ जाएगा twelve upon sixty four. Okay, now इसे जब आप कैलकुलेट करोगे तो यहां पर आपके पास वैल्यू आएगी 2.55 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये है आपका energy gap between fourth energy shells and second energy shell. Now इस एनर्जी गैप की वैल्यू को यहां पर पुट कीजिए तो एनर्जी हो गई 2.55 Electron volt is equal to work function कितना है? 2.5 electron volt plus maximum kinetic energy. यहाँ से आप मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करोगे तो उसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास। देखिए 2.55 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में से 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आप लेस करोगे तो वैल्यू आएगी 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो here is your answer and check कर लीजिए यहाँ पर आपका option number D, option number D is a correct option.